कि अधिकारी अगर अपने आप को मालिक समझने लगे हों तो सरकार की नौकरी छोड़ के व्यापार करना शुरू कर दें कि हम जिसके साथ होंगे वही महापौर होगा।
हम्म।
तो व्यापारी देश और प्रदेश की सरकार की रीढ़ की हड्डी होता है।
हम्म।
इसकी बात को सुने और इसके काम को करें। गधे पर झूल डाल दोगे तो घोड़ा कभी नहीं बन सकता, घोड़ा घोड़ा ही रहेगा।
जी।
ये तय भारतीय जनता पार्टी को करना है। लेकिन होमगार्ड वाला चौराहे पर लगाया, उसने सुबह ही 50 का नोट ले लिया, टर्री बराबर चल रही है अंदर।
हम्म।
अब तो जनता जागरूक है, रोड पे नहीं बोलती जनता, जनता डब्बे में बोलती है, ईवीएम मशीन में बोलेगी जनता।
हम्म। हम्म।
तकदीर भी रूठे लेकिन हिम्मत ना टूटे, तकदीर भी रूठे लेकिन हिम्मत ना टूटे।
हम्म। वाह, मगर हिम्मत न टूटे। हम्म।
अपने आप में इतना कुछ करने का इरादा करो।
इरादा करो। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से KIA में। दोस्तों, आज हम फिर से हमारी जो सीरीज है हमारा नेता कैसा हो, उसमें आपका स्वागत करते हैं। और आज हमारे साथ जो हमारे मेहमान हैं वो हैं श्रीमान GHANSHYAM गुप्ता जी। घनश्याम जी, बहुत बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद।
GHANSHYAM गुप्ता जी अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल से जिलाध्यक्ष हैं फ़िरोज़ाबाद में। और आज घनश्याम जी से जानेंगे हम कि एक व्यापारी के नाते फ़िरोज़ाबाद में कैसा महापौर होना चाहिए। घनश्याम जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत, अभिनंदन, आप हमारे स्टूडियो में आए। घनश्याम जी, कैसा महापौर एक व्यापारी के नज़रिए से होना चाहिए?
सबसे पहले तो गौरव जी, मैं आपको तहे दिल से बधाइयाँ दूंगा कि KIA news channel ने इतना अच्छा सेटअप बनाया है कि फ़िरोज़ाबाद के अंदर शायद मेरे हिसाब से अभी किसी के पास इतना अच्छा इंटरव्यू का सेटअप नहीं है।
जी। जी,
आपको तहे दिल से मेरी ओर से और मेरे संगठन की ओर से बहुत बहुत बधाइयाँ और शुभकामनाएं।
धन्यवाद
जी बताएं, आगे क्या जानना चाहते हैं?
जी। मेरा पहला सवाल आपसे ये है, क्योंकि आप जिलाध्यक्ष हैं व्यापारी मंडल से, तो व्यापारियों की जितनी भी समस्याएं रहती हैं वो आपको बहुत अच्छे से पता होंगी।
जी जी।
तो मेरा पहला सवाल यह है कि जो व्यापारी के नज़रिए से हमारे ज़िले का, नगर का जो महापौर हो वो कैसा होना चाहिए?
देखिए, महापौर जनपद का जो नगर का महापौर होना चाहिए वो सबसे पहले तो एक बात रहे कि ज़मीनी स्तर पर काम करने वाला होना चाहिए, क्योंकि व्यापारी की बहुत सी समस्याएं हैं जिनको अगर मैं आपके चैनल के माध्यम से गिनाना शुरू करूंगा तो सुबह से शाम और शाम से रात बीत जाएगा, लेकिन समस्याओं का अंबार लगा हुआ है, वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती हैं।
जी। अच्छा। हम्म।
लेकिन महापौर नगर का प्रतिनिधि होता है।
जी।
नगर निगम एक ऐसा सेक्टर होता है कि जहां से शुरुआत सुबह की शुरुआत होती है, सफाई होना, पेयजल का आना, तरह तरह की सुविधाएं जो आम जनमानस और व्यापारियों को दी जाती हैं वो नगर निगम के ही द्वारा संचालित होती हैं।
बेशक। जी।
और उन सभी संसाधनों को संचालित करने वाला व्यक्ति जमीनी स्तर पर चलने वाला नेता होना चाहिए। और आगामी समय में अब जो महापौर बनेगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि फ़िरोज़ाबाद की जनता और व्यापारी पूरी तरह से जागरूक है। जो व्यक्ति जमीनी स्तर पर काम करने वाला होगा उसी व्यक्ति को महापौर बनाया जाएगा, क्योंकि पूर्व की 5 साल से व्यापारी अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहा है।
जी।
व्यापारी कोई भी समस्या लेके अगर नगर निगम जा रहा है तो जैसे कहते नहीं है कि बगैर राजा की एक फौज होती है जिसके ऊपर कोई अंकुश नहीं होता, ऐसे ही हमारे फ़िरोज़ाबाद के अंदर स्थिति देखने को मिली कि नगर निगम के अधिकारी और कर्मचारियों पर हमारे जो अभी वर्तमान के महापौर है उनका कोई अंकुश नहीं है।
जी। नहीं था।
अपनी मनमानी करने पर उतारू रहे और बराबर व्यापारियों का अनावश्यक उत्पीड़न किया। अब आगे जो भी महापौर बनेगा वो अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल की सहमति से ही बनेगा। मैं ये बात आपके चैनल के माध्यम से समस्त जनमानस और व्यापारी को कहना चाहता हूं कि अब की बार जो भी महापौर बने वो ऐसा बने कि जो जनता के बीच जाए, जनता के बीच रहकर उसकी समस्या को सुने।
आपका आरोप ये है कि पिछले समय में जो महापौर रही उन्होंने जनता की समस्याओं को नहीं सुना, व्यापारियों की समस्याओं को नहीं सुना।
देखिए, इलेक्शन का पीरियड आता है तो सभी नेता अपने वोटों को बनाने के लिए जगह जगह भागते हैं, मीडिया वालों को बुलाते हैं, अपना फोटो दिखाते हैं। तो अब जनता जागरूक है, सारी बात समझ चुकी है और केवल और केवल इंतजार करती है कि कब वोट डालने का नंबर आएगा, और वोट डाल के ही जनता जवाब देती है, क्योंकि ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में अगर जनता के पास कोई ताकत है तो वो सिर्फ अपना मताधिकार है।
जी। वोट की ताकत, वोट की ताकत है। चलिए, व्यापारी की दृष्टि से नगर में ऐसे कौन से कार्य हैं जो किए जाने थे, जैसा कि आपने कहा कि पिछले महापौर ने नहीं किया, तो कौन से ऐसे कार्य हैं जो उन्हें करने चाहिए थे?
जी, ऐसे बहुत से कारण हैं गौरव जी, मैं आपको बताऊं। देखिए, हमारी प्रमुख सदर बाजार से ही लेके चलिए आप।
ठीक।
सदर बाजार में एक मार्केट है, चंद्रशेखर मार्केट है, शास्त्री मार्केट है, ये तीनों मार्केट नगर निगम की हैं।
जी। ठीक है।
250 से अधिक शायद दुकानदार उसके अंदर हैं।
हम्म।
और समय से नगर निगम अपना किराया वसूलती है, दुकानदारों पर अगर कोई त्रुटि हो जाए तो नोटिस जारी करती है, लेकिन उसकी जर्जर स्थिति को सही कराने का नाम कोई भी नहीं लेता है।
जी। हम्म। अच्छा।
अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के पदाधिकारी जब लामबंद हुए, मार्केट को बंद कराया तो खलबली मच गई थी।
हम्म। हम्म।
प्रशासनिक अधिकारियों की गाड़ियां दौड़ने लगी, पहुंच गए वहां पे।
हम्म।
मैं भी था, लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से यह भी कहना चाहूंगा कि अधिकारी अगर अपने आप को मालिक समझने लगे हों तो सरकार की नौकरी छोड़ के व्यापार करना शुरू कर दें, अन्यथा सरकार की नौकरी करें तो व्यापारी देश और प्रदेश की सरकार की रीढ़ की हड्डी होता है।
हम्म।
इसकी बात को सुने और इसके काम को करें। तो ऐसी बहुत सी समस्याएं हैं गौरव जी, जिनको नगर निगम के द्वारा नहीं कराया गया।
जी।
और शास्त्री मार्केट को आप निरीक्षण कीजिए, एक दिन अपना पूरा सिस्टम लेके जाइए और उसका निरीक्षण कीजिए कि 250 दुकानदार और नगर निगम को किराया देते हैं, उसके बावजूद भी उसकी सीढ़ियां टूटी पड़ी हुई हैं।
हम्म। हम्म।
महिलाएं, वृद्ध लोग वहां से नीचे ऊपर चढ़ते उतरते हैं तो गिर जाते हैं, चोटिल हो जाते हैं, लेकिन किसी के कानों तक जू नहीं रेंगती है।
हम्म। हम्म।
सिर्फ अपने मजे में मस्त है नगर निगम के अधिकारीगण।
तो इसके लिए आपने कोई उनको नोटिस दिया, कोई बात कही अपनी, कोई ज्ञापन दिया?
ओहो, हमने 11 सूत्रीय ज्ञापन दिया, पूरा मार्केट बंद कराया।
जी।
खुद घनश्याम मीणा जी जो नगर आयुक्त वहां उपस्थित रहे, उन्होंने हमें आश्वस्त किया कि 24 घंटे के अंदर आपको काम दिखता नजर आएगा लगता हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
शुरुआत किए, पेयजल की एक टंकी का काम उन्होंने करा दिया, उसके बाद फिर काम बंद करा दिया।
हम्म। अच्छा।
तो अब आगे व्यापारी फिर प्लानिंग कर रहा है। इस बार जो भी आंदोलन होगा वो शास्त्री मार्केट बंद करके नहीं होगा, पूरा शहर बंद करके होगा, तब अधिकारियों के को समझ में आएगा।
हम्म।
माननीय मुख्यमंत्री तक इस बात को हम लोग पहुंचाएंगे।
जी। घनश्याम जी, शहर में पिछले महापौर के बारे में आपने बताया, अब अगले महापौर में क्या गुण होने चाहिए जिससे कि शहर का भी विकास हो सके और वो सबकी बातों को जैसा आपने कहा कि समझे?
देखिए, मैंने अभी आपको बताया था कि जमीनी स्तर पर काम करने वाला महापौर होना चाहिए।
जी, एक बात।
हाँ, लेकिन इस बात को हमने सोशल मीडिया और चैनलों के माध्यम से भी सरकार तक अपनी बात को पहुंचाने का हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेतागणों पर भी हम लोग अपनी बात को पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। आज अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल की एक मैं खासियत बता रहा हूं।
जी।
अभी दोबारा जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो सबसे बड़ी भूमिका अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल की रही।
अच्छा।
इस बात को भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेतागणों ने, वरिष्ठ मंत्रियों ने स्वीकारा कि हाँ, अगर इस बार पुनः भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, योगी जी पुनः मुख्यमंत्री बने हैं, तो अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के सहयोग से बने हैं। 12 जुलाई 2022 को शोध संस्थान लखनऊ में प्रदेश कार्य समिति की हमारे संगठन की बैठक हुई, जहां हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय संदीप बंसल जी भी मौजूद रहे और Uttar Pradesh सरकार में वरिष्ठ मंत्री यानी वित्त मंत्री श्री सुरेश खन्ना जी भी उस मीटिंग में मौजूद रहे और पूरा 75 जनपदों का व्यापारी प्रतिनिधि वहां मौजूद रहा।
हम्म। हम्म।
उन सभी के सामने उन्होंने इस बात को स्वीकारा कि अगर पुनः भारतीय जनता पार्टी की अगर सरकार प्रदेश के अंदर बनी है तो सबसे अहम भूमिका अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल की है।
हम्म।
इसको ध्यान में रखते हुए और हमारे अध्यक्ष जी ने एक नारा भी दिया कि जिसके साथ व्यापारी है उसका पलड़ा भारी है, और यही आज भी नारा है कि जिसके साथ व्यापारी है उसका पलड़ा भारी है।
बारी है। जी। हम्म। बारी है।
फ़िरोज़ाबाद के अंदर अगर जो भी महापौर की टिकट जिसको दी जाए भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, तो पहले अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के पदाधिकारियों से सहमति ली जाए, उसी को महापौर की टिकट दी जाए, जिससे हम उसे अप्रत्यक्ष रूप से वोट दिलवाकर एक अच्छे बहुमत से नगर निगम तक पहुंचाएं।
हम्म।
इतना ही हमारा कहना है।
अच्छा, इस बात का आपको पूर्ण विश्वास है कि जो महापौर होगा वो भारतीय जनता पार्टी से ही होगा?
अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल का पूरा नेतृत्व करने यानी राष्ट्रीय नेतृत्व से भी यानी प्रदेश नेतृत्व से भी हम सभी लोग भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी हैं। इसलिए हम अपने स्वयं के कॉन्फिडेंस से इस बात को बोल रहे हैं कि हम जिसके साथ होंगे वही महापौर होगा।
हम्म। हम्म। वही महापौर होगा।
इसीलिए हम लोग मांग कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी फ़िरोज़ाबाद के अंदर महापौर की टिकट अगर जिसको भी दे तो अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल की सहमति से दे, क्योंकि नगर फ़िरोज़ाबाद की जो महापौर का जो कार्य क्षेत्र है उस पूरे कार्य क्षेत्र में 30,000 व्यापारी हमारे संगठन से जुड़ के कार्य कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक व्यापारी के यहाँ 5 वोट तो होता ही है, तो 1.5 लाख वोट हो गया जो अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के पास मौजूद है।
जी। हम्म। हम्म।
वो वोट उधर ही जाएगा जिधर अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल लामबंद होकर सहयोग करेगा।
जी।
इसलिए इतना बात है।
चलिए, घनश्याम जी, आपने जैसे भारतीय जनता पार्टी की बात करी कि भारतीय जनता पार्टी से जो भी महापौर होगा वह अच्छा काम करेगा। आप मुझे ये बताइए कि फ़िरोज़ाबाद में जैसा कि आपने देखा 150 से अधिक लोगों ने आवेदन किया है भारतीय जनता पार्टी में महापौर पद के लिए। आपको क्या लगता है कि वो 150 लोग काबिल हैं?
देखिए, गधे गधे रहेंगे और घोड़े घोड़े रहेंगे।
अच्छा
गधे पर झूल डाल दोगे तो घोड़ा कभी नहीं बन सकता, घोड़ा घोड़ा ही रहेगा।
जी।
ये तय भारतीय जनता पार्टी को करना है, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को करना है, और जो प्रभारी बनाकर फ़िरोज़ाबाद के भेजे गए हैं उन लोगों को तय करना है।
हम्म हम्म
और व्यापारी देश और प्रदेश की सरकारों की रीढ़ की हड्डी है। कायदा ये कहता है कि सरकारें अगर चल रही हैं तो वो व्यापारियों की वजह से चल रही हैं।
हम्म
व्यापारियों के जो प्रतिनिधि हैं उन लोगों से सहमति लें कि कौन सा प्रत्याशी उतारा जाए जिसको हम लोग जिताकर नगर निगम तक पहुंचाएं। अगर ऐसा करेंगे तो पूरा विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी का जो भी प्रत्याशी आएगा अच्छा उसको जिताकर भेजेंगे।
हम्म हम्म। पिछली बार भी भारतीय जनता पार्टी का ही प्रत्याशी था, पिछली बार भारतीय जनता पार्टी का ही महापौर था, तब आपको शिकायत क्यों है?
जी। देखिए, पिछली बार जिस समय प्रत्याशी बनाया गया उस समय मैं अखिल भारतीय उद्योग व्यापार मंडल का अध्यक्ष नहीं था, मैं उसके बाद अध्यक्ष बनाया गया हूं।
अच्छा जी।
उसके बाद अपने कार्यकाल में मैंने उनकी गतिविधियों को देखा, उनकी गतिविधियां चली लेकिन स्लो स्तर पे चली।
हम्म।
जिस तरीके से नगर पालिका के समय पे काम हुआ फ़िरोज़ाबाद के अंदर, नगर निगम होने के बाद काम नहीं हुआ।
मैं अभी उसी बात पे आ रहा था।
हाँ
नगर पालिका फ़िरोज़ाबाद कितने वर्षों से था और नगर निगम में पिछले 5 वर्ष हुए हैं।
जी
तो आपने बताई कि समस्या हमारी जो आपकी जो शास्त्री मार्केट और चंद्रशेखर मार्केट की जो समस्या है वो तो काफ़ी पुरानी है।
जी,
तो नगर निगम से पहले जब
पालिका हुआ करती थी।
पालिका हुआ करता था तब जो चेयरमैन साहब थे, तो क्या उनके समय में उस परेशानी को नहीं देखा गया था?
जी, उस समय मरम्मत कराते रहते थे वो।
अच्छा
मैंने उस समय ये देखा है, उस समय हमारे जो अभी वर्तमान में विधायक हैं मनीष असीजा जी, उनके अंदर एक हमने क्वालिटी देखी है कि व्यापारी अगर अपनी समस्या को लेकर जाता है तो उनका पूरा प्रयास रहता है कि उस समस्या का निदान कराएं।
जी। हम्म
ये हमने उनके अंदर क्वालिटी देखी है।
हम्म
देखिए, पूर्व में नगर पालिका क्षेत्र था, उस समय ऐसी बहुत सी समस्याएं आई, छोटे छोटे स्तर की समस्याएं थी, वो उन्होंने पूरी की।
हम्म
आज भी जो समस्या शास्त्री मार्केट की वो बहुत बड़ी नहीं है, बहुत खर्चे का काम नहीं है।
हम्म हम्म
अरे भाई, सीढ़ियों की मरम्मती तो होनी है, तो प्लास्टर होना उस पर, कौन सा ज्यादा खर्चे का काम है।
हम्म जी। हम्म कितनी सीढ़ियां हैं टोटल मार्केट में?
लगभग मान लीजिए 4 या 5 सीढ़ियां होंगी, तो उसमें ज़्यादा पैसा नहीं लगना है।
4 सीढ़ियां। ठीक।
छतों से मान लीजिए पानी दुकानदारों के गिरता है तो उस पर अगर प्लास्टर हो जाएगा तो वो पानी बंद हो जाएगा, बहुत बड़ा खर्चा नहीं है। लेकिन वही है, ढाक के तीन पाक, कोई सुनवाई नहीं। व्यापारी का सिर्फ उत्पीड़न करना जानते हैं लोग। और अब व्यापारी ने कसम खा ली है कि अनावश्यक उत्पीड़न व्यापारी का बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। व्यापारी ने पूरा कमर कस रखा है विरोध प्रदर्शन करने के लिए कि जहां अनावश्यक उत्पीड़न हुआ व्यापारी आपको सड़क पर नजर आएगा।
ठीक। आपने अनावश्यक उत्पीड़न की बात की। अनावश्यक उत्पीड़न में क्या आता है? हमने पिछले दिनों देखा कि जो शहर है हमारा वो स्मार्ट सिटी बन रहा है। माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने शहर को स्मार्ट सिटी का दर्जा दिया और शहर में कई सारे स्मार्ट सिटी से संबंधित काम हुए, ITMS install हुआ, ठीक है। आपका ये देखा गया कि नगर में जो अतिक्रमण है उस पर भी काम चलाया गया, शहर की जो रोड है, मुख्य मार्ग हैं, उन पर भी काम किया गया, एक स्मार्ट रोड भी हमारे यहाँ बन रहा है, ठीक है। और व्यापारियों के लिए जो परेशानी की बात मैं समझता हूँ कि अतिक्रमण हो सकता है, पॉलीथीन का बंद होना हो सकता है, यही मुख्य समस्याएं मेरे हिसाब से हो सकती हैं मार्केट के अंदर। तो आपको क्या लगता है कि ये चीज़ें जो हो रही हैं वो हमारे पर्यावरण के भले के लिए भी हो रही हैं? अगर पॉलीथीन का बंद होना है तो वो हमारे पर्यावरण के भले के लिए है, तो क्या उसमें व्यापारी साथ है या वो भी अनावश्यक उत्पीड़न आपको दिखता है?
देखिए, पॉलीथिन बंद करना कोई बुरी बात नहीं है, ये सरकार का निर्णय अच्छा है और हम इसकी सराहना भी करते हैं, क्योंकि पॉलीथिन से पॉल्यूशन होता है, गंदगी होती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
कभी कभी ऐसा भी देखा कि पॉलीथिन जानवर खा जाते हैं तो उनको बीमारियां उत्पन्न होती हैं, तो इन सबसे निजात मिलेगी।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन सरकार को यह ध्यान रखना चाहिए कि पहले मैन्युफैक्चरर को बंद कराना चाहिए।
हम्म।
छोटे छोटे दुकानदारों का अनावश्यक उत्पीड़न करना उनको मजा आता है, लेकिन मैन्युफैक्चरर को बंद कराना उनको नहीं दिखाई दे रहा है।
हम्म। हम्म।
मैन्युफैक्चरर को पहले बंद कराएं, उसके बाद फिर अगर बाजार में पॉलीथिन नजर आए तो दुकानदार का चालान काटें, उनके खिलाफ कार्रवाई करें, हम उनसे कुछ नहीं कहेंगे।
हम्म। हम्म। यानी वही बात हुई कि शराबी कहते हैं शराब मत पियो, लेकिन ठेके बंद नहीं करेंगे।
यस, ये चीज नहीं चलेगी।
<laughs> जी। चलिए। और शहर को चूंकि स्मार्ट सिटी बन रहा है, तो स्मार्ट सिटी को देखते हुए आपको लगता है कि क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए एक शहर को स्मार्ट करने के लिए?
देखिए, अभी बीच में कई बार जो है प्रशासनिक स्तर पर बैठकें हुई, हम लोग भी गए, तो हम लोगों को बताया गया प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा कि हम लोग वेंडर जोन की तैयारी कर रहे हैं, कि फलाना जोन की तैयारी कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे मान लीजिए अभी अपने यहाँ देख रहे हैं आप सदर बाजार में टिर्रियों का और टेम्पुओं का जमाबाड़ा रहता है। तो देखिए, ये लोग भी गरीब तबके के लोग हैं, इनका भी अपना परिवार है।
ये मेहनत मजदूरी करके अपने परिवारों की आजीविका चला रहे हैं।
जी।
हम नहीं चाहते हैं कि इनका जो है उत्पीड़न हो या इनका नुकसान हो, लेकिन ये प्रशासन की जिम्मेदारी है कि इन लोगों का रोड मैप होना चाहिए, रोड मैप चार्ट होना चाहिए।
हम्म।
कई बार हम लोगों ने कहा है हाँ सब बना रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई भी कार्य धरातल पे नजर नहीं आता।
हम्म।
अगर आप बड़ी सिटियों में जाइए, वहां देखिए नियमानुसार वो लोग चलवा रहे हैं, कहीं जाम नहीं लगता
ई रिक्शा का रजिस्ट्रेशन भी होता है, वो भी नहीं है।
जी। कुछ है कुछ नहीं है।
हम्म।
कप्तान साहब के यहाँ मीटिंग में गए कि साहब चिंता न करो, अब जो है सदर बाजार के अंदर टिर्री वाला जो है इतने बजे से इतने बजे तक प्रवेश नहीं करेगा।
हम्म।
अच्छी बात है, लेकिन होमगार्ड वाला चौराहे पर लगाया, उसने सुबह ही 50 का नोट ले लिया, टिर्री बराबर चल रही है अंदर।
हम्म।
इस पर किसी का ध्यान नहीं है। जब तक प्रशासन स्ट्रिक्टता से उस जो उन्होंने रूट मैप बनवाया, जो उन्होंने नियम कानून बनाए, उसका अनुपालन कराना प्रशासनिक अधिकारियों का काम है।
तो अनुपालन तो बड़े आराम से किया जा सकता है, हर चौराहे पर अब कैमरे लगे हैं।
कैमरे लगे हैं, लेकिन अब आप फिर वही बात, अब आप देख लीजिए कि कोर्ट में जाइए आप, मैंने तो देखा है टीवी चैनलों पे भी देखते हैं, कोर्ट में देखिए, कोर्ट में जो है 6 फुट की दूरी पे जज साहब बैठे रहते हैं और बगल में पैसा लेता रहता है, लेकिन उनको नहीं नजर आता।
जी।
अब आप समझ लीजिए सब ऐसे ही चल रहा है, तो वही सब चल रहा है।
हम्म। चलिए, आपने देखे कई सारे आवेदक शहर में, कुछ पोस्टर बॉयज़ भी हैं, दिखते हैं जगह जगह पर।
जी।
आपको लगता है इनमें से कौन ऐसा व्यक्ति हो सकता है? कुछ एक नाम, मैं एक नाम की नहीं कहूँगा आपसे, कुछ एक नाम जो आपको लगे कि ये अच्छे नाम है और इन्हें मौका मिलना चाहिए।
देखिए, पिछली बार हमारे महापौर का जो आरक्षण आया, टिकट का आरक्षण जो आता है, तो आरक्षण आया तो बीसी महिला का आया। इस वजह से नूतन राठौर जी हमारे यहाँ महापौर की टिकट लेके लड़ी और सभी लोगों ने उनका सहयोग किया।
जी। जी।
उससे पहले ऐसी था तो हमारे यहाँ दिवाकर जी हुआ करते थे, तब नगरपालिका हुआ करती थी।
हम्म। जी। जी।
इस बार जनरल हुआ है, तो कायदे से अगर देखा जाए तो हमारे फिरोजाबाद नगर निगम क्षेत्र में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा वैश्य समाज का वोट है
हम्म। जी।
और वैश्य बंधु ही कोई प्रत्याशी बनाया जाना चाहिए, है ना। दो जाति आती हैं, गुप्ता और अग्रवाल, तो यहाँ ये दोनों जातियों का वोट बराबर है।
जी। हम्म।
लगभग हमारा मानना है 1.5 से 2 लाख वोट हम लोगों का, मतलब एक समाज का, हाँ, लगभग 1.5 लाख वोट और ऐसा ही अग्रवाल समाज का 1.5 लाख वोट।
एक समाज का, गुप्ता का 1 से 1.5 लाख और ठीक।
तो हम दोनों ही लोग जो है हकदार हैं कि टिकट अगर किसी को मिले, जब जनरल हुआ है तो वैश्य बंधु को मिले, ठीक है।
हम्म।
फिर बाकी तो बहुत से प्रत्याशी हैं।
चलिए, वैश्य को मिलने से क्या फायदे होंगे?
देखिए, वैश्य बंधु बहुतायत स्थिति में है।
ठीक है।
कोई वैश्य समाज का अगर महापौर बनता है तो देखिए, कई बार आपने देखा होगा कि इस समय थोड़े दिन पहले भी हमने देखा कि जगह जगह नोटिस टैक्स के लिए गए, फलाने के लिए गए।
हम्म। हम्म।
तो वैश्य बंधु अगर महापौर होता है तो हमारा मानना है कि सभी लोग खुश हो जाएंगे।
हम्म।
यहाँ का जो जनता है, यहाँ की जो वैश्य बंधु हैं, बहुत सालों से इंतजार कर रहे हैं कि हमारा कोई प्रतिनिधि चुन के आए।
अच्छा,
तो जब हमारा प्रतिनिधि चुना जाएगा तो हम लोग फिर खुल के जो है
मतलब सिर्फ जनता को खुश करने के लिए आप वैश्य को चुनेंगे?
ना काम के लिए।
काम के लिए।
हाँ, वो एक्चुअल क्या है, देखिए, वैश्य बंधु कोई चुना जाएगा तो कोई व्यापारी होगा, और व्यापारी होगा तो उसका व्यापार भी होगा, उसकी दाल रोटी उसके व्यापार से चलती है, तो वो काम में मन लगाएगा, और काम में मन लगाएगा तो काम होगा।
जी। जी। ठीक है। हम्म। हम्म।
जब काम होगा तो जनता खुश होगी, जनता जब खुश होगी तो सपोर्ट भी करेगी।
हम्म। हम्म।
तो मेन कारण बस इतना ही है।
कई लोगों का आरोप ये है कि अगर कोई व्यापारी यानी वैश्य अगर कोई होता है महापौर तो वो अपना व्यापार देखेगा कि शहर देखेगा।
हाँ जी, ये सोचना गलत है।
हम्म।
मान लो मैं ही हूँ, मैं तो खैर चुनाव नहीं लड़ रहा हूँ, लेकिन मान लीजिए मैं ही हूँ और मेरे 4 बच्चे हैं, तो 4 बच्चे सक्षम हैं, वो घर परिवार को चलाएंगे, व्यापार को देखेंगे, वो देखेगा उसको।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसा कुछ नहीं है, ये तो सब कहने की बातें हैं, सिर्फ तो वैश्य बंधुओं को पीछे करने की बातें हैं
चलिए, अभी वर्तमान महापौर पर ये आरोप लगते हैं कि वो सिर्फ अपनी जाति समुदाय के लोगों का भला करती हैं, तो क्या वैश्य होगा तो वो नहीं सोचेगा?
ना। हम लोग चुनेंगे ऐसे व्यक्ति को जिसकी सोच जो होगी ना वो सेकुलर होगी, वो सबके लिए काम करेगा, ऐसे व्यक्ति को चुनेंगे। इसीलिए तो हमने कहा व्यापारी को चुना जाए।
हम्म।
व्यापारी को इसलिए चुना जाए, जैसे मान लीजिए मैं व्यापारियों का अध्यक्ष हूं, मुझसे कोई पूछता कि भाई तुम्हारी जाति क्या है, तो मेरी व्यापारी जाति है।
हम्म। हम्म।
जितना भी व्यापारी है हमारे फ़िरोज़ाबाद जनपद का, वो हमारी जाति का है।
हम्म।
तो ऐसे ही किसी व्यक्ति को लाइए जिसकी सोच सेकुलर हो। मैंने कब कहा कि मेरा चुना हुआ व्यक्ति लीजिए आप। व्यक्ति हम लोग सब लोग सहमति से चुने कि ये व्यक्ति ऐसा है कि इसकी सोच जो है सेकुलर है, जो सबके काम करेगा, उस व्यक्ति को चुनिए। ऐसा नहीं है कि सारे समाजों में सभी एक ही तरह के लोग हैं, ऐसा तो नहीं होता है। हर समाज में गुंडा भी होता है, हर समाज में भला आदमी भी होता है।
जी।
कहते नहीं है कि गुंडे की कोई बिरादरी नहीं होती और भले की सारी बिरादरियां होती हैं। तो ऐसा व्यक्ति चुनिए कि जो सेकुलर माइंड का व्यक्ति हो, जो सबका अच्छा सोचता हो, उसको चुनिए, वो आएगा और आएगा।
हम्म।
बहुत है फ़िरोज़ाबाद में, बहुत लोग हैं ऐसे।
चलिए, कुछ एक विशेष बातें, कुछ बिंदु आपके दिमाग में चल रहे हों जो कि महापौर बनने के बाद नगर के लिए बहुत आवश्यक है और वो करने चाहिए।
देखिए जी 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 बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है गौरव जी।
सिर्फ व्यापारी की बात नहीं करता मैं नगर की बात कर रहा हूँ।
नगर निगम हमारा पिछले 5 साल पहले बना है, ये दूसरा चुनाव है महापौर का, ठीक है।
जी जी
नगर निगम बनने के बाद ऐसी अनेकों फैसिलिटियाँ होती हैं जो होनी चाहिए, जो अभी हमारे फ़िरोज़ाबाद में 5 साल नगर निगम बने हुए हो गई फिर भी नहीं है, है ना।
जी जी।
तो पहले तो कायदे से यहाँ का जो व्यक्ति है उन पर टैक्स बढ़ा दिए गए, लेकिन फैसिलिटी जस की तस, कोई फैसिलिटी नहीं।
हम्म हम्म।
यहाँ की जनता अगर परेशान है तो इस वजह से है। देखिए, आप इंडस्ट्रियल एरिया में चले जाइए, नगर निगम ने वहाँ टैक्स वसूली, नगर निगम बनना जब बना उस एवज उसके तरीके से, यानी उसके मानक से टैक्स वसूली करने के लिए प्रयास किया।
जी
इंडस्ट्रियल एरिया वाले लोगों ने अपनी बात रखी कि साहब नगर निगम हमारा फ़िरोज़ाबाद हो गया है, तो अब नगर निगम की तरह यहाँ पे डेवलपमेंट भी होना चाहिए, हमें सुविधाएं भी मिलनी चाहिए, तब ना हम आपको नए मानक का टैक्स देंगे।
जी जी।
लेकिन ऐसा नहीं हुआ, मामला कोर्ट में चला गया।
हम्म
लेकिन बराबर क्या हो रहा है, इंडस्ट्रियल के लोगों को नोटिस देकर उत्पीड़ित किया जा रहा है।
हम्म।
ये गलत है, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
ठीक है।
तो पहले सरकार नगर निगम बनाया है तो नगर निगम की तरह फैसिलिटी तैयार करे, नगर की जनता अपने आप सहयोग करने तैयार है।
दूसरी बात। ठीक ठीक है।
नगर की जनता बहुत भोली है हमारी, उसको जैसे चाहे वैसे मोड़ देते हैं।
क्या क्या फैसिलिटीज होनी चाहिए?
देखिए, अब आप आगरा चले जाइए, अच्छे रोडें बनते चले जा रहे हैं, लोगों को निकलने की रास्ता है।
हम्म हम्म
हमारे फ़िरोज़ाबाद में देख लीजिए, सदर बाजार में अगर कोई घुसा है तो 10 मिनट का काम है, वो 1.5 घंटे में करता है।
हम्म। तो ये तो रोड अभी बना है, सदर बाजार वाला भी।
बना है, लेकिन मैंने क्या कहा, वाहन नहीं चल रहे हैं तरीके से, कोई भी अनुपालन नहीं है, सारे नियम कानूनों की धज्जियां उड़ाई जाती हैं।
हम्म हम्म।
प्रशासन अपने मजे में मस्त है, नेता अपने मजे में मस्त है, जनता की किसी को नहीं पड़ी। जनता जैसे चल रही है वैसे चल रही है, ये स्थिति है।
तो इसमें तो जनता की भी गलती है ना, उसको भी सोचना चाहिए।
वो जनता इंतजार कर रही है ना, मैंने अभी आपको पहले भी कहा, अब तो जनता जागरूक है, रोड पे नहीं बोलती जनता, जनता डब्बे में बोलती है, ईवीएम मशीन में बोलेगी जनता।
हम्म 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 हम्म
देख लेना, आपको देखने को मिलेगा, ईवीएम मशीन में जनता बोलेगी और ऐसे व्यक्ति को चुन के लाएगी जो शहर में काम करेगा।
हम्म हम्म।
चलिए, बहुत अच्छे विचार GHANSHYAM GUPTA जी ने हमारे समक्ष रखे और आशा है ये चर्चा आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको इसमें जी जी
मैं एक बात और कहना चाहूँगा, मेरी एक 4 लाइन है, मैं सुना देता हूँ।
श्योर, सुनाइए, स्वागत।
हाँ, मैं सभी जनमानस जो हमारे फ़िरोज़ाबाद में लगभग 70 वार्ड हैं, मैं उन सभी 70 वार्डों की भोली भाली जनता से एक बात अपनी ओर से कहना चाहूँगा।
जी जी
मैं कोई राजनीतिक नहीं हूँ, मैं कोई पॉलिटिकल नहीं हूँ, नॉन पॉलिटिकल व्यक्ति हूँ।
हम्म जी हम्म
मैं आप लोगों के बीच का ही आपका अपना बच्चा हूँ।
हम्म
आप लोगों से बस एक मेरा अपील है जो मैं इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं।
हम्म जी
इस बार जिसको भी चुनो, ऐसे व्यक्ति को अपने वार्डों में प्रत्याशी चुनो जो आपका काम करा सके।
हम्म हम्म
गधे पर झूल डालने का काम मत करना। यानी अगर घोड़ा घोड़ा ही रहेगा, अगर गधे पे झूल डालोगे तो आप उसको झूल को देखते रहना कि साहब हमें घोड़ा सा तो लग रहा है, लेकिन वो घोड़ा वाला काम नहीं कर पाएगा। इसलिए जिसको भी चुनो, ऐसे व्यक्ति को चुनो जो जमीनी स्तर पे काम करे, हमारे वार्डों का विकास करे।
जी।
और इसके साथ मैं अपनी 4 लाइनों के साथ अपनी वाणी को विराम दूंगा।
स्वागत।
जीतूंगा मैं खुद से ये वादा करो, जीतूंगा मैं खुद से ये वादा करो, जितना सोचते हो कोशिश उससे ज्यादा करो।
ज्यादा करो।
तकदीर भी रूठे लेकिन हिम्मत ना टूटे, तकदीर भी रूठे लेकिन हिम्मत ना टूटे।
हम्म वाह, मगर हिम्मत न टूटे। हम्म
अपने आप में इतना कुछ करने का इरादा करो।
इरादा करो।
इतना ही मैं कहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी, आपने मुझे बुलाया, मेरा इंटरव्यू लिया।
बहुत बहुत शुक्रिया
मैं आपका तहे दिल से आभारी रहूँगा और मेरी ओर से, मेरे संगठन की ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है और आपको कुछ इससे महत्वपूर्ण जानकारी मिली हो तो इसे दूसरों के साथ साझा अवश्य कीजिएगा। और आपकी क्या राय है, आप भी हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए बता सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी।
और आप सबका भी हमें इसी तरह प्यार और प्रेम पूर्वक सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।